अस्सलाम वालेकुम क्लास। बच्चों, आज हमने नेक्स्ट एक्सरसाइज 4.4 डिस्कस करनी है। 4.4 एक्सरसाइज के आपके जो सिलेबस में क्वेश्चंस इंक्लूड हैं वो 5 से 18 है, लेकिन आज मैंने आपके साथ क्वेश्चन नंबर 5 से 10 डिस्कस करने हैं, 15 से 18 डिस्कस करने हैं। हर पार्ट का एक सेपरेट से फार्मूला है। आपके डिफरेंट क्वेश्चंस के डिफरेंट पार्ट में डिफरेंट टर्म्स पूछी हुई हैं। हर पार्ट में जो फार्मूला आपका यूज़ होगा वो फार्मूला मैं आपको स्टार्टिंग में बताती जाऊँगी और वो हम क्वेश्चन के ऊपर अप्लाई करते जाएंगे। आपके पास सबसे पहले 5 से 10 क्वेश्चन है। ये आपके पास पांच क्वेश्चंस, छः क्वेश्चंस बिल्कुल सेम है। इन क्वेश्चंस में आपसे कहा है Riemann sum आपने कैलकुलेट करना है किसी भी सब इंटरवल पी के लिए। Riemann sum को आप are of P से डिनोट करते हो, पार्टीशन को पी से डिनोट करते हो। ए पार्ट में आपने उसका लेफ्ट हैंड एंड पॉइंट बताना है, बी पार्ट में राइट हैंड एंड पॉइंट और सी पार्ट में मिड पॉइंट बताना है। आपके पास इन तीनों पार्ट के फॉर्मूलाज होते हैं। आपने सबसे पहले उन फॉर्मूलाज को याद कर लेना है और फिर देखना है कि कैसे हम उसको कैलकुलेट करते हैं। मैंने हर पार्ट के स्टार्टिंग पे उसका फॉर्मूला बताया हुआ है। सबसे पहले तो देखें क्वेश्चन नंबर फाइव था। फाइव के अंदर एक फंक्शन बता दिया हुआ है टू एक्स प्लस थ्री, उसके रिस्पेक्ट से कोई भी पार्टीशन पी बता दी हुई है वन थ्री फोर फाइव और एन की वैल्यू बता दी हुई है। ए पार्ट में क्या है उसका लेफ्ट हैंड एंड पॉइंट निकालना है, बी पार्ट में क्या है उसका राइट हैंड एंड पॉइंट निकालना है और सी पार्ट में उसका मिड पॉइंट कहा हुआ है। सबसे पहले ए पार्ट पे आए। ए पार्ट है left hand end point, left hand end point का आपके पास ये फॉर्मूला होता है। आपने ये वाला फॉर्मूला ज़ुबानी याद कर लेना है, उसके बाद इस फॉर्मूले के रिस्पेक्ट से सॉल्व करना है। तीनों पार्ट के डिफरेंट फार्मूलाज हैं। लेफ्ट हैंड एंड पॉइंट का फार्मूला मैंने लिख दिया है। आप लोगों ने देखें फार्मूला लिखने के बाद देखना है कि एन की वैल्यू क्वेश्चन में कहाँ तक बताई हुई है। आपको क्वेश्चन में कहा हुआ है एन थ्री है, तो आप यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, इस पूरी की पूरी टर्म को लिखोगे, एन की जगह उसके अंदर थ्री पुट कर दोगे, क्योंकि आपको ये वाली वैल्यू चाहिए। इस वाली वैल्यू के लिए आप इस टर्म को सॉल्व करोगे तो इस साइड का आंसर आ जाएगा। आपने एन की वैल्यू थ्री लिख ली। यहाँ पे थ्री लिखने के बाद देखें आपके पास ये टर्म लिमिट वाली as it is summation k from one to three f of x k minus one del x k आ जाएगा। अब वन बाय वन के की वैल्यू पुट करेंगे। देखें कि आपका स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, वन से स्टार्ट हो रहा है और कहाँ तक जा रहा है, थ्री तक जा रहा है। यानी कि वन से लेके थ्री तक जाना है। वन और थ्री के दरमियान टू भी आता है तो वन टू थ्री तक जाना है। एक दफ़ा हर जहाँ जहाँ के आ रहा है वहाँ वन पुट करें, दूसरी दफ़ा वहाँ टू पुट करें, तीसरी दफ़ा थ्री पुट करें और समीशन बताते हैं उन तीनों के दरमियान प्लस का साइन लेके आना है। लिमिट एज it is आ गई। समीशन में पहले के की जगह वन पुट किया तो एफ ऑफ जहाँ जहाँ की आ रहा था यहाँ वन पुट करेंगे तो ये वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा और यहाँ पे वन आ जाएगा। प्लस टू पुट करें, टू माइनस वन वन हो जाएगा और टू यहाँ टू आ जाएगा। प्लस थ्री पुट करें, थ्री माइनस वन टू हो जाएगा और यहाँ पे आपके पास थ्री आ जाएगा। करने के बाद f of x naught, f of x one, f of x two और del x one, del x two, del x three. अब इन छः टर्म्स की आपको वैल्यू चाहिए। अगर इन छः टर्म्स की वैल्यू निकल जाती है तो लिमिट अप्लाई करके आपका आंसर आ जाएगा। अब क्वेश्चन के अंदर हमें एफ ऑफ एक्स की वैल्यू दी हुई है, जो जो हमें वैल्यू चाहिए होगी ये तीनों वैल्यूज़ हम यहाँ से निकालेंगे। अगर एक्स नोट चाहिए तो जहाँ जहाँ एक्स आ रहा है वहाँ वहाँ आप एक्स नोट पुट कर दो तो आपके पास एफ ऑफ एक्स नोट की वैल्यू आ जाएगी। अगर एक्स वन चाहिए तो जहाँ जहाँ एक्स आ रहा है वहाँ एक्स वन पुट कर दोगे उसकी वैल्यू आ जाएगी। अगर एफ ऑफ एक्स टू चाहिए तो जहाँ जहाँ एक्स आ रहा है वहाँ एक्स की जगह एक्स टू पुट कर दो तो एफ ऑफ एक्स टू की वैल्यू आ जाएगी। तो आपने यही किया एफ ऑफ एक्स नोट के लिए जहाँ जहाँ एक्स आ रहा था एक्स नोट पुट किया तो एफ ऑफ एक्स नोट की वैल्यू आ गई two into x naught plus three.
इसी तरह एफ ऑफ एक्स वन के लिए यहाँ एक्स वन पुट किया तो यहाँ पे भी एक्स वन आ जाएगा, तो two x one plus three बन जाएगा। एफ ऑफ एक्स टू के लिए भी जहाँ जहाँ एक्स आ रहा था वहाँ टू पुट किया, एक्स टू पुट किया तो उसकी वैल्यू आ गई। अब f of x naught, x one, x two की वैल्यू आ गई है, del x one, del x two, del x three की वैल्यू निकालनी है। आपके पास बेसिकली फॉर्मूला ये होता है कि डेल एक्स के जो होता है वो इक्वल होता है आपके पास del k minus del k minus one. इसका फॉर्मूला आपने याद कर लेना है। अब देखें अगर हमारे पास के इक्वल टू वन है, के इक्वल टू वन का मतलब ये है कि हमें डेल एक्स वन का फॉर्मूला चाहिए। डेल एक्स वन का फॉर्मूला इक्वल होगा x one minus x naught, यानी एक्स वन में से एक्स नोट को माइनस कर दें। इसी तरह जो डेल एक्स टू अगर हमें टू चाहिए, के की जगह टू पुट करोगे तो डेल एक्स टू की वैल्यू इक्वल होगी x two minus x one के। इसी तरह अगर डेल एक्स थ्री चाहिए, के की जगह थ्री पुट करोगे तो ये x three minus x two आ जाएगा, यानी अगली टर्म में से पिछली टर्म माइनस करोगे तो इन तीनों टर्म्स की वैल्यू आ जाएगी। अब क्वेश्चन ये होता है कि इनकी values x naught, x one, x two ये कहाँ पड़े होंगे? ये यहाँ पे पड़े होंगे। ये जो पी का पार्टीशन का पॉइंट दिया हुआ है, इसकी पहली वैल्यू को आप लोग एक्स नोट कहते हो, सेकंड वैल्यू को एक्स वन कहते हो, थर्ड को एक्स टू कहते हो और फोर्थ को एक्स थ्री कहते हो। अब पहली वैल्यू चाहिए थी डेल एक्स वन, इसका फॉर्मूला है x one minus x naught, तो थ्री माइनस वन इधर आ जाएगा। डेल एक्स टू के लिए formula x two minus x one, तो x two minus x one ये फोर माइनस थ्री आ जाएगा आपके पास। इसी तरह थर्ड टर्म के लिए फाइव माइनस फोर आ जाएगा, तो ये आपके पास ये चीज़ बन जाएगी। आप इसको सिंप्लीफाई करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, क्योंकि x naught, x one, x two, x three question के अंदर गिवन होते हैं। करने के बाद आप लोग जब इसके अंदर वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दोगे तो देखें आप लोगों ने यहाँ से ये वाली वैल्यूज़ तो पुट कर दी x one, x two, x three जो ये वाले फॉर्मूले की थी। अब यहाँ पे भी एक्स नोट आ रहा है, यहाँ पे भी एक्स वन आ रहा है, यहाँ पे भी एक्स टू आ रहा है, इनकी जगह पे भी इनकी वैल्यूज़ चाहिए। तो ये जो एक्स नोट है, एक्स वन है, एक्स टू है, ये वाली वैल्यूज़ उठा के इनकी जगह पे भी पुट कर दोगे। पुट करने के बाद इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये आपके पास एक नंबर बन जाएगा five into two plus nine into one into eleven. और एट the end जब इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने के बाद देखिए आपके पास इसको ऐड करोगे थर्टी बन जाएगा। किसी भी कांस्टेंट नंबर पर लिमिट अप्लाई कर दो तो वही आंसर आ जाता है। तो थर्टी इसका लेफ्ट हैंड पॉइंट आ जाएगा। जस्ट फॉर्मूला लिखा, एन की वैल्यू देखी कितनी थी, वन बाय वन वहाँ तक ओपन किया, फिर f of x naught, x one, x two की वैल्यू फंक्शन से निकाली, x naught, x one, x two, x three इधर दिए हुए थे, आप वैल्यू पुट करते हो और आपका आंसर आ जाता है। अब उसके बाद राइट हैंड आपके पास एंड पॉइंट का फॉर्मूला होता है, ये दोनों फॉर्मूला सेम होते हैं, फ़र्क ये होता है लेफ्ट वाले पे यहाँ एक्स के माइनस वन आता है, राइट वाले पे यहाँ पे एक्स के आता है। तो आपने राइट वाले का फॉर्मूला याद किया, राइट वाले के फॉर्मूले में भी सेम वही काम, एन की जगह वैल्यू पुट कर दी, वो थ्री थी, इसको वन बाय वन ओपन किया, इसको सेपरेट से भी ओपन कर सकते हो, उसके बाद लिमिट अप्लाई कर सकते हो या डायरेक्ट भी आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे एक स्टेप मेरा मिसिंग है, आप यहाँ साथ में limit n approaches to infinity भी लिखोगे, यहाँ पे भी लिखोगे limit n approaches to infinity, ये स्टेप मैंने स्किप कर दिया गलती से, ठीक है। यहाँ पे भी आएगा limit n approaches to infinity, ये सारे के सारे के सारे limit n approaches to infinity, उसके बाद ये अब देखिए उसके बाद इसको भी वन बाय वन ओपन करें, एक दफ़ा के की जगह आपने वन पुट करना है, एक दफ़ा के की जगह टू पुट करना है, एक दफ़ा थ्री।
आपने के की जगह वन पुट किया तो f of x one into del x one आ गया, टू पुट फिर प्लस टू पुट किया x two into del x two फिर प्लस थ्री पुट किया तो एक्स थ्री इंटू थ्री के, क्योंकि जो के है वो वन से स्टार्ट होकर थ्री तक जा रहा है और वन और थ्री के दरमियान टू आता है। तीनों term one by one put की, फिर f of x one, f of x two, f of x three same इसकी वैल्यू फंक्शन के अंदर x one, x two, x three put करने से निकाल ली। निकालने के बाद इनके जो डेल्स के फॉर्मूले मैंने आपको बताया था कि इन जनरल जो ये फॉर्मूला आपने याद कर लेना, ये x k minus x k minus one होता है। अगर के वन है तो इसकी जगह वन पुट करके फॉर्मूला निकाल लोगे तो डेल एक्स वन का फॉर्मूला आ जाएगा x one minus x naught. इसी तरह डेल एक्स टू का फॉर्मूला आ जाएगा x two minus x one, इसका x three minus x two. फॉर्मूले से ये जो एक्स नोट्स के पॉइंट है ये वाले पॉइंट्स उसके अंदर आप सब्सटीट्यूट करोगे, इन टर्म्स की वैल्यू सब्सटीट्यूट करोगे क्वेश्चन के अंदर से कि आपके पास एक्स वन की क्या वैल्यू थी, एक्स टू की क्या थी, एक्स थ्री की क्या थी, सारी की सारी वैल्यू सब्सटीट्यूट करने के बाद ये नंबर की फॉर्म आ जाएगी और नंबर पे लिमिट अप्लाई करो, कांस्टेंट नंबर पे वो कांस्टेंट नंबर ही होता है, तो एट the end इसका आंसर सॉल्व करके आपके पास फोर्टी टू आ जाएगा। ठीक है, ये आपके पास लेफ्ट हैंड पॉइंट का आ गया, ये राइट हैंड पॉइंट का आ गया। अब नेक्स्ट आपको मिड पॉइंट का फॉर्मूला बताती हूँ मैं।